So, let's see our next question which says find the value of tan inverse x upon y and then minus tan inverse x minus y upon x plus y. All right, so simply हम लोग यहाँ पे tan inverse something minus tan inverse something का हम लोग formula apply कर लेंगे. बस हमें condition check करनी पड़ेगी क्या हमारे पास x into y करने पे greater than minus 1 हमें obtain हो रहा है. तो अगर वो condition बारे फुल्फिल होगी तो हम लोग यहाँ पे simply वो formula apply कर लेंगे. और क्यों ना हम लोग डाइटली वो formula apply करने है? Because NCIT book में हम आरे पास tan inverse x minus tan inverse y का सिर्फ एक ही formula given है. All right, वैसे आप सबको पता है कि tan inverse कोई a minus tan inverse कोई b is equal to जो होता है, आरे पास वो होता है tan inverse a minus b and then 1 plus a into b. यह formula आपका तभी applicable है जब a into b करने पे आपको greater than minus 1 obtain हो. All right, so ध्यान से देखिए, हम लोग यह formula directly apply करते हैं, यहाँ पे जहाँ पे हमारा यह चीज रहेगी a and यह पूरी चीज रहेगी हमारी b. जो ध्यान से देखिए, यह हमारे पास बन जायाएगा tan inverse and then हमारे पास आयाएगा a यानिकी x upon y minus b यानिकी x minus y upon x plus y and then whole divided by 1 plus a into b हम लोगों ने कर लिया. All right, यह formula हमने apply कर लिया हैं, विदादवा आपको अब आपको अभी कि actual में यहाँ पे a into b करने पे minus 1 कैसे आने वाला है? पहले कि उनना हम लोग इस सवाल को ही पूरा solve कर लिया, okay? तो धान से देखिए, यह आपका opt-in हो जाएगा, आपके पास tan inverse and then this will become what? यहाँ पर यहाँ पर यहाँ यहाँ हो तो यह हो जाएगा x square plus xy and then यह multiply यहाँ हो तो यह हो जाएगा minus ka xy and then plus ka y square, okay? and then whole divided by, यहाँ भी l से माने वाला है y bracket में x plus y and then आपके पास उपर के आने वाला है, तो यह पूरी चीज़ आजएगी यहाँ पर y x plus y square, हाँ कहा सकते है xy plus में y square and then plus ka x square and this is what minus ka xy, okay? so terms को आपको बस simply cut out करना है, simply यहाँ पहले डिरिमेटर यहाँ cancel out हो जाएगा, डिरिमेटर यहाँ पर cancel out हो गया, xy से आपका xy cancel out हो गया यहाँ पर, similarly xy से xy यहाँ भी cancel out हो गया, आपको obtain होगा, tan inverse and this is what? x square plus y square and upon में again x square plus y square, okay? alright, ना धान से देखे, यह आपको जे देखा tan inverse, what? only 1 और आप सबको पता है tan inverse 1 का मतलब क्या होता है, हम इसको बूल सकते है tan inverse tan pi by 4 और ultimately we will get what? ultimately we will get only pi by 4 so यह इस question का required solution आप लोगों को obtain हो गया, okay? now आप एक चीज़ देखिए, हमने यह वाला formula यहाँ पर apply क्यों किया, हमने इस condition को check ही नहीं किया तो लिए हम इस condition को check करते हैं, याद रखिएगा, जो काम आपने यहाँ लिखा है, इसके just बाद आपको since में करके इस वाले पार्ट को लिखना है, ठीक है? तो आपनी यह चीज़ क्यों करी, आपनी इस लिख है, because, धान से देखिए, आप में प्रूफ करना वोड़ेगा, कि x int upon y multiplied by this term is हमारा greater than minus 1 obtained होना चाहिए, okay? तो यह हमें प्रूफ करना है, okay? तो किसी भी किताब में इस इसका प्रूफ नहीं गिवन, आप देखिए यहाँ पे, मैं सो करने वाला हूँ, आप लोग के सामें ध्यान से देखिए, रहसे आप सबको पता है, कि x square plus y square, चाहे हमारे x और y कोई से भी number हो, real number की बात कर रहा हूँ मैं, तो कोई भी number यहाँ प हमारे पास हो जाएंगे, तो यह 0 नहीं हो सकते, इसलिए हम इलखा, दो numbers की square को आड़ करने पर हमें कुछ ना कुछ number positive का ही मिलेगा, इस बात से अगरी है आप लोग, धान से देखिए, positive एक number है, plus मैं अगेन एक positive number है, आपको इससे एक positive number ही मिलने वाला है, ओके, आपने ए x square greater than what minus y square, ओके, आपने minus y square यहाँ भी किया है, minus y square यहाँ भी गया है, तो यह तो कट जाएगा, वहाँ से, आपको okay हो जाएगा यह चीज, नाव है पर काम कीजिए, both sides आप लोग फिर से minus xy कीजिए, तो यह हो जाएगा x square minus xy is greater than what minus y square and again minus xy, इस बात सभी लोग एरी करें I think, okay, now आप यहाँ से common लीजिए x, तो आपको मिलेगा x minus y is greater than what, यहाँ से आप common लीजिए minus का y, तो आपको obtain होगा again y plus x, या फिर हम इसको x plus y भी बोल सकते हैं, okay, तो आप इस चीज को लिख सकते हैं, ऐसे x into x minus y is greater than what, minus 1, minus n का मतलब minus 1 and this will be what, y into x plus y, कोई इश्य नहीं होन आप लोगों का, यह x plus y मैंने यहाँ लिख दिया, okay, now आप एक काम कीजिए, इस दुनर साइड आप लोग क्या कीजिए, आप लोग y upon x plus y and यहाँ भी आप लोग y into x plus y से आप दुनर साइड को divide कीजिए, okay, so यहाँ पे आपको obtain हो जाएगा x upon y and then x minus y upon x plus y, मैंने यहाँ प cancel out हो जाएगी यहाँ से, आपको मिलेगा सिर्फ minus 1, धान से देखिए, यह है आपका actual में a, यह है आपका actual में b, और दोनों को multiply करने पर आपको get them minus 1 obtain हो रहा है, इसलिए आप लोगों ने यह formula यहाँ तो apply कर दिया, okay, यह चीज किसी भी किताब में नहीं गिवन आपके साथ ठीक है, तो मैंने आपको सिखाया, आपको इसकी शुरुवात किस से करनी है, आपको इसकी शुरुवात करनी है, इस वाली expression से, ओके, यह inequality आप लोगों लिखी है आपे, x square plus y square हमेशा बढ़ा होगा positive से, 0 से, ओके, देन आपने इस चीज के मध्यम से इस चीज को proof कर दिया, ओके, तो यह इस question का required solution याद रखिएगा, यह proof आपके required नहीं है, exam में show करना, बट फिर भी समझ देगे point of view से मैंने इस चीज को आपके सामने show कर दिया, all right, so इस चीज को please आप लोग note down कर लिजे,